द सब्सक्राइँ दिल दीदि दिल्को को भी है इसको को भी बहुता है कि इसको खूहाला नमक और चाठ अब कराही में जो है थोड़ा जीरा डालेंगे करी पता डालेंगे और अलग से हमने टमाटर डाल खाली टमाटर मिक्सी में पीसा है देखिए यह मिक्सी में पीसे हुए टमाटर है इसमें लाल मिर्ची हलका नमक हरी मिर्ची हलका अद्रक थोड़ा सा यह डालके हमने पीसा है अब इसका ग्रेवी बनाएंगे कराही में डालके और इसमें फूरको भी छोड़ेंगे अब देखिए यह डालते हैं कराही के अंदर जैसे इस कलिके से इसको मैं मिला रहे हुए जैसे यह टेल छोड़ेगा पूरी कलिके से पक जाएगा इसके बाद में जो है इसको ग्रेमी बना करके पक जाएगा उसके बाद में इसको खुड़ेंगे और अच्छे से पक आएगे इसके बाद में बहुत मस्त लगता है यह यह सबजी बहुत मस्त लगता है बहुत तेस्टी लगता है मतलब साधा रोड़ी के साथ में खाने के लिए बहुत देखिए इसका कलर देखिए कितना अच्छा लग रहा है कितना मस्त हुए है अब इसको अच्छे से पकने दे जब तक कि ये तेल नहीं छोड़ देता है दोस्तों इसका नाम है दिलवहार फुलकोवी इसके अंदर आप थोड़ा दही डालेंगे दैके दैके दखी डाला इसको अच्छे से मिक्स तरते ना की ता कि फटना दरीं तो इस तरीके से दोस्तों दूसरो देखिए इसका दखी चेंज हो गया जब ї नहीं फटना जी रखी श्रक दोस्तों घ्यान रखी अंच्छे से मेक्स करते रहे snacks अच्यक्ते हैं थो जी कि यह सब्जी देखी दोस्तों हम फुल कोवी डाल ने इसमें जिसको हमने फ्राइक करके रखा था उसको कमी को इसमें डाला देखिए इस तरीके से फुल कोवी डाला अब इसको अच्छे से सिज़ाएंगे इसकी अंदर मस्सिज़ा तो बहुत अच्छा लगेगा खाने में दोस्तों दोस्तों इसका नाम है दिलबहार फुल कोवी देखिए किस तरीके से लग रहे दोस्तों देखिए एकदम से त्यार है सबजी दिलबहार फुल कोवी की सबजी देखिए कितना मस्ट है अभी हलका ओल रहा है बस बंद करने जाड़ाओं गैस और एकदम से त्यार है देखिए और इसका टेश्ट इतना अच्छा लगेगा दोस्तों पहले इस्तमाल करें फिल कितना अच्छा टेस्टी लगता है मेरे चैनल का सब्सक्राइब जो रूखी जी का दोस्तों नमस्कार